प्रिय व्यूअर्स, कोरोना संक्रमण विशेषकर ओमिक्रॉन के लगातार बढ़ते मामलों के चलते इस प्रोग्राम को अभी कुछ दिनों तक वॉइस ओवर बेस्ड भेजा जाएगा। स्थितियां सामान्य होते ही प्रोग्राम फिर से पूर्व रूप में प्रसारित किया जाएगा। आपके सहयोग के लिए धन्यवाद। इन न्यूज़ प्रोग्राम में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है यूक्रेन रूस विवाद और अमेरिका की चेतावनी। तो आइए इस सबसे पहले इसके चर्चा के बिंदुओं पर नजर डालते हैं। सबसे पहले हम जानेंगे कि खबर क्या है, यानी न्यूज़ हमारी आज की क्या है। फिर यूक्रेन के बारे में जानेंगे और फिर पूरे मामले की पृष्ठभूमि को समझते हुए वर्तमान स्थिति पर नजर डालेंगे। फिर नाटो, यूक्रेन और रूस पर बात करेंगे और फिर इसी के मद्देनजर भारत के लिए इसके प्रभावों पर चर्चा करेंगे और फिर अंत में निष्कर्ष को देखते हुए आपकी तैयारी के लिए रहेगा एक प्रश्न। आज का ये टॉपिक जीएस पेपर टू यानी अंतर्राष्ट्रीय संबंध से जुड़ा हुआ है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले खबर देखते हैं, Biden vows US to act decisively if Russia invades Ukraine. तो ये हमारी आज की खबर है। अब इस पूरे मामले को विस्तार से समझते हैं। हाल ही में अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की से कहा कि अगर रूस यूक्रेन पर हमला करता है तो अमेरिका और उसके सहयोगी इसका निर्णायक जवाब देंगे। रूस ने यूक्रेन से लगी सीमा पर लगभग एक लाख सैनिक तैनात किए हुए हैं, जिसके बाद बढ़ते तनाव को देखते हुए यह बातचीत की गई है। इसके अलावा अमेरिका ने अपने नाटो सहयोगियों की मदद से रूस पर आर्थिक प्रतिबंध लगाए जाने की भी बात कही है। आइए अब यूक्रेन के बारे में जानते हैं। यूक्रेन पूर्वी यूरोप में स्थित एक देश है। इसकी राजधानी कीव है, जो उत्तर मध्य यूक्रेन में नीपर नदी के नजदीक स्थित है। यूक्रेन लंबे समय तक सोवियत संघ का हिस्सा रहा है। उन्नीस सौ इक्यानवे में सोवियत संघ के विघटन के बाद यूक्रेन को पूर्ण स्वतंत्रता मिली। यहाँ आप इस मैप के जरिए इसकी पूरी अवस्थिति को अच्छे से देख सकते हैं। इसकी राजधानी कहाँ स्थित है, पूरी नजर आप इससे डाल सकते हैं। आइए अब पूरे मामले की पृष्ठभूमि को समझते हैं। यूक्रेन और रूस सैकड़ों वर्षों से सांस्कृतिक, भाषाई और पारिवारिक संबंध साझा करते रहे हैं। सोवियत संघ के हिस्से के रूप में यूक्रेन रूस के बाद दूसरा सबसे शक्तिशाली सोवियत गणराज्य था और रणनीतिक, आर्थिक और सांस्कृतिक रूप से महत्वपूर्ण था। जब से यूक्रेन सोवियत संघ से अलग हुआ है, रूस और पश्चिमी देशों दोनों ने इस क्षेत्र में शक्ति संतुलन को अपने पक्ष में रखने के लिए यूक्रेन पर प्रभाव बढ़ाने के प्रयास किए हैं। 2013 में इस क्षेत्र में एक ऐसा ही आंदोलन तब शुरू हुआ जब यूक्रेन को यूरोपियन यूनियन या रूस के नेतृत्व वाले यूरेशियन आर्थिक संघ में शामिल करने को लेकर बहस छिड़ गई। यूक्रेन के तत्कालीन रूस समर्थक राष्ट्रपति विक्टर यानुकोविच ने यूरेशियन आर्थिक संघ में शामिल होने का फैसला किया, जिससे विरोधी गुट नाराज हो गए और हिंसा भड़क उठी। इस आंदोलन को यूरोमैडन आंदोलन के नाम से जाना जाता है। यूक्रेन में बढ़ते पश्चिमी प्रभाव की आशंकाओं के चलते रूस ने यूक्रेन के एक क्षेत्र क्रीमिया पर हमला कर इसे अपने कब्जे में ले लिया। इसके अलावा रूस ने पूर्वी यूक्रेन में एक अलगाववादी आंदोलन को भी बढ़ावा देना शुरू कर दिया, जहां कई रूसी जातियों से संबंधित लोग रहते हैं। आइए अब वर्तमान स्थिति पर नजर डालते हैं। बीते मामलों को ध्यान में रखते हुए रूस अमेरिका से आश्वासन चाहता है कि यूक्रेन को नाटो में शामिल नहीं किया जाएगा। हालांकि अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने साफ कर दिया है कि वह ऐसा कोई आश्वासन देने को तैयार नहीं है। इससे रूस और यूक्रेन के बीच गतिरोध की स्थिति बनी हुई है और रूस ने अपने सैनिकों को किसी भी स्थिति में तुरंत कार्रवाई के लिए इस क्षेत्र में तैनात कर दिया है। यहाँ आप इस मैप के जरिए इन सैनिकों की, जो रूस के जो सैनिक हैं, उनकी तैनाती को देख सकते हैं कि पूरे क्षेत्र में कहाँ-कहाँ किस तरीके से तैनाती की हुई है। अब जानते हैं नाटो, यूक्रेन और रूस के बारे में। कई विशेषज्ञों का मानना है कि रूस यूक्रेन की सीमा पर तनाव को उच्च स्तर पर इसलिए रख रहा है ताकि प्रतिबंधों से राहत और पश्चिमी देशों से अन्य रियायतें मिल सकें। अमेरिका ने रूस से यूक्रेन की सीमा से सैनिकों को कम करने की बात कही है। अमेरिका और उसके सहयोगी देश नाटो यानी नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन के जरिए रूस पर प्रतिबंध लगाने की तैयारी कर रहे हैं। यूके यूक्रेन को काला सागर और अजोव सागर में दो नौसैनिक अड्डे बनाने में मदद करने के लिए तैयार है। अमेरिका ने एंटी टैंक जेवलिन मिसाइलें और यूएस कोस्ट गार्ड गश्ती नौकाएं यूक्रेन को भेजी हैं। अब ऐसे में सवाल है, रूस क्या चाहता है? रूस अडिग है कि वह यूक्रेन को नाटो में शामिल होने की अनुमति नहीं देगा। इसके अलावा रूस चाहता है कि नाटो पूर्वी यूरोप में सैन्य गतिविधियों को छोड़ दे। रूस यूक्रेन द्वारा उसके पूर्वी क्षेत्र में रूस समर्थित बलों के खिलाफ तुर्की ड्रोन की तैनाती और काला सागर में पश्चिमी देशों के सैन्य अभ्यास से चिंतित है। इसके अलावा रूस भी निराश है कि पूर्वी यूक्रेन में संघर्ष को रोकने के उद्देश्य से 2015 का मिन्स्क शांति समझौता पूरा नहीं हुआ। यहाँ आप इस मैप के जरिए नाटो के जो यूरोप में मेंबर्स हैं उन पर नजर डाल सकते हैं। नाटो यानी जैसे बताया नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, वर्तमान में इसके सदस्य देशों की संख्या 30 है। इसका मुख्यालय कहाँ है आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। तो यहाँ आप इसके यूरोप के मेंबर्स देख सकते हैं। अब इसी सब के मद्देनज़र भारत के लिए इसके प्रभावों पर बात करें, पूर्वी यूरोपीय क्षेत्र में तनाव और अस्थिरता, इसके अलावा एशियाई राजनीति की गतिशीलता में बदलाव और यूएसए और उसके सहयोगी देशों की रूस से टकराहट का भारत रूस संबंधों पर प्रभाव पड़ सकता है। साथ ही रूस चीन की जो बढ़ती नज़दीकी है उसका भी भारत और रूस संबंधों पर प्रभाव देखा जा सकता है। अब यहाँ एक सवाल है कि यूक्रेन के लिए पश्चिमी देश किस हद तक समर्थन दे सकेंगे। तो अगर हम निष्कर्ष के रूप में कहें तो यहाँ पर यूक्रेन के लिए नाटो की सदस्यता का मामला, साथ ही एशिया के लिए जो चिंताजनक स्थिति है, ऐसे कई मुद्दे हैं जिन पर सोचा जा सकता है। इसके अलावा 9 से 10 जनवरी को वरिष्ठ अमेरिकी रूसी अधिकारियों की जिनेवा में बैठक होनी है, जिसके मद्देनज़र आगे देखा जा सकता है कि क्या निष्कर्ष निकल सकते हैं और उसके बाद नाटो, रूस और यूरोप में सुरक्षा और सहयोग संगठन की बैठकों में समाधान के प्रयास किए जाएंगे। अब बारी है आज के प्रश्न की। यूक्रेन रूस तनाव के क्या कारण हैं? संयुक्त राज्य अमेरिका और उसके सहयोगियों द्वारा इसे सुलझाने के क्या प्रयास किए जा रहे हैं और इसका एशिया की राजनीति पर क्या प्रभाव पड़ेगा, विश्लेषण कीजिए। तो आज के सेशन में इतना ही, मिलेंगे अगले सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद। डियर व्यूअर्स, इस टॉपिक को अंग्रेजी में देखने के लिए देखिए हमारा इंग्लिश यूट्यूब चैनल।